So hello friends, welcome back with new topic. मुझे कुछ खाने का मन कर रहा है। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कुछ भी चीज़ जो करने की इच्छा हो या हमारा मन करे तो उस सिचुएशन में हम कुछ ऐसे सेंटेंसेस बोलते हैं जो इंग्लिश में हमें जानना बहुत ही ज़रूरी है। तो ऐसे सेंटेंसेस हम कुछ एग्जाम्पल देखते हैं, काफ़ी अच्छे से समझ में आ जाएगा तब। जैसे कि आप देख सकते हैं स्क्रीन पे, मुझे तुम्हें पीटने का मन कर रहा है, मुझे तुमसे मिलने का मन कर रहा है, उसे पढ़ाई करने का मन कर रहा है, बच्चों को क्रिकेट खेलने का मन कर रहा है, मुझे तुम्हें देखने का मन कर रहा है। तो इन सभी सेंटेंसेस को हम आज इंग्लिश में ट्रांसलेट करके सीखेंगे, बट इन सभी सेंटेंसेस को हम ट्रांसलेट करने के लिए एक स्ट्रक्चर यूज करेंगे, जिसमें सबसे पहले हमें सब्जेक्ट यूज करना होगा, फिर इसके बाद से हमें फील और फील्स यूज करना होगा, दोनों में से किसी एक को, फिर लाइक, फिर भी फोर के साथ ऑब्जेक्ट और आर पी यूज करेंगे। एक चीज़ और बता दूं कि फील हमारा I we you they subject के साथ यूज होगा और फील्स हमारा ही सी इट सिंगल नेम के साथ यूज होगा। सो फ्रेंड्स, आइए कुछ एग्जांपल्स देख लेते हैं इंग्लिश ट्रांसलेशंस के साथ। मुझे तुम्हें पीटने का मन कर रहा है, इंग्लिश होगा I feel like beating you, I feel like beating you. एक और एग्जाम्पल है, मुझे तुमसे मिलने का मन कर रहा है, I feel like meeting you, I feel like meeting you. एक और एग्जाम्पल देखते हैं, उसे पढ़ाई करने का मन कर रहा है, she feels like studying, she feels like studying. एक और एग्जाम्पल देखिए, बच्चों को क्रिकेट खेलने का मन कर रहा है, children feel like playing cricket. एक और एग्जाम्पल देखते हैं, मुझे तुम्हें देखने का मन कर रहा है, I feel like looking you, I feel like looking you. So friends, I hope कि आपको ये टॉपिक अच्छे से क्लियर हो गया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। Take care, have a good one.